काफ़ी बार पेशेंट मुझे ये बोलते हैं कि इस बार मुझे लगा था कि इस महीने तो मेरी pregnancy है ही, सारे सिम्टम मुझे pregnancy के फील हो रहे थे, कुछ दिन भी ऊपर गए थे, लेकिन फिर पीरियड आ गया। तब मैं उनसे एक ही सवाल पूछती हूँ कि क्या आपने urine pregnancy kit में यानी कि यूपीटी की थी? तो बोलते नहीं, अभी तो मैं वेट कर रही थी, अभी तो चार ही दिन ऊपर गए थे, मैं सोच रही थी सात आठ दिन ऊपर जाए फिर मैं चेक करती हूँ, और यहीं पे गलती हो जाती है। यदि वहाँ पे आप प्लान कर रहे हैं, आपको pregnancy रुक नहीं रही है, तो कहीं ना कहीं हार्मोनल इम्बेलेंस हो सकता है, आपका ए एम एच हाई या लो हो सकता है, एग क्वालिटी यदि थोड़ी भी ठीक नहीं रही और उसके बाद ट्रीटमेंट के बाद या नेचुरल जैसे भी आपकी pregnancy रुकी और वहाँ पे pregnancy सपोर्ट की गोली चालू नहीं हुई तो आपकी रुकी हुई pregnancy भी निकल जाएगी। क्योंकि देखो pregnancy में क्या रहता है, यदि आपका पॉजिटिव आता है तो वहाँ पे प्रोजेस्ट्रॉन फिर मिलना चाहिए बॉडी में। प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन ही आपकी एंडोमेट्रियम लाइनिंग को इंटेक्ट रखता है, बच्चे का ग्रोथ करता है, फिर बच्चा ही बीटा एचसीजी वहाँ पे बढ़ाता है, उसी बीटा एचसीजी से और प्रोजेस्ट्रॉन बनता है। तो ये पूरी साइकिल है। यदि बॉडी में प्रोजेस्ट्रॉन डाउन हो गया तो आपकी लाइनिंग जो है वो तो सेपरेट हो जाएगी, पीरियड चालू हो जाएगा, साथ में बच्चा भी निकल जाएगा। तो यहाँ पे यदि इनिशियल डेज में आप pregnancy test नहीं करते हैं, दूसरी गलती जैसे काफ़ी बार मेरे खुद के पेशेंट ये गलती करते हैं, पॉजिटिव आता है, हम बताते हैं कि आप वहाँ पे गायनिक से मिलके pregnancy सपोर्ट की गोली चालू कीजिए, नहीं करेंगे, आज मेरी बिज़ी हूँ, आज मेरे यहाँ ये काम है, सैटरडे संडे को छुट्टी आएंगे तब जाएंगे डॉक्टर के पास, ऐसे ही करके वहाँ पे छः सात दिन घर पे ही वेट करते हैं। यानी कि टेस्ट तो पॉजिटिव आ गया, लेकिन उसके बाद उन्होंने वहाँ पे सपोर्ट की मेडिसिन चालू नहीं की। तो काफ़ी बार शायद ट्वेंटी थर्टी परसेंट केसेस में होता है कि वहाँ पे दिन ऊपर जाते हैं, टेस्ट नहीं करते या टेस्ट करते हैं तो वो टेस्ट के बाद जो pregnancy सपोर्ट की गोली चालू करनी होती है वो नहीं करते हैं और फिर एंड में पीरियड आ जाता है। तो pregnancy test कब करना है वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ है। देखो यदि आपकी नॉर्मल साइकिल अट्ठाईस तीस दिन की नॉर्मल साइकिल है तो आप वहाँ पे दो दिन ऊपर जाता है तो टेस्ट कर लो। अब हर किसी की साइकिल अट्ठाईस तीस नहीं रहती है, चौबीस पच्चीस दिन की साइकिल भी नॉर्मल कहा जाएगा, सत्ताईस दिन की साइकिल होती बत्तीस पैंतीस, इस तरह से साइकिल रहती है, वो सब नॉर्मल साइकिल ही कहलाती है। लेकिन उसमें टेस्ट कब करें? तो देखो यदि आपकी साइकिल फिक्स है, यानी कि हर महीने इस दिन पे आ जाती, चाहे वो चौबीस आए, तीस आए, पैंतीस आए, लेकिन एक पैटर्न आपकी फिक्स है कि इसी दिन के आसपास मेरा पीरियड आ जाता है। अब वो दिन मिस होने के ऊपर के दो दिन जाए तब आपको टेस्ट करना है। जैसे चौबीस दिन की आपकी साइकिल है तो छब्बीस सत्ताईस को टेस्ट कीजिए, अट्ठाईस की है तो तीस इकतीस, इस तरह से दो दिन ऊपर जाए उसके बाद टेस्ट करना है।
और दूसरा, यदि वहाँ पे आप टेस्ट कर रहे हैं पहली बार तो मॉर्निंग के पहले यूरिन से कीजिए। काफ़ी बार वहाँ पे पेशेंट बोलते हैं मैंने इवनिंग में टेस्ट किया, हल्की लाइन आ रही है। इनिशियल इतना वहाँ पे बीटा एचसीजी नहीं होगा कि आपको इवनिंग के यूरिन से भी पॉजिटिव आए। तो पहली बार आप कर रहे हैं टेस्ट, आगे के दिन में कर रहे हैं तो सुबह के पहले यूरिन से करना है। और दूसरा, वहाँ पे यदि इरेगुलर साइकिल है, जैसे 40 दिन 50 दिन या पीसीओडी है, जब तक दवाई नहीं लेते तब तक पीरियड नहीं आता है, तो उस केस में क्या करना चाहिए? टेस्ट मत करते रहो कि मेरी डेट मिस हो गई तो मैंने टेस्ट कर लिया, नहीं, आपको वहाँ पे एटलीस्ट 40 डेज़ तक वेट करना है। 40 डेज़ तक पीरियड ना आए, 41 42 डेज़ पे एक चेक कीजिए, यदि उसमें नेगेटिव आए तो अपने डॉक्टर को कंसल्ट कीजिए। अपने आप पीरियड का वेट करते रहने से कुछ नहीं होगा, साइकिल ठीक करनी पड़ेगी, तो उसके लिए जो भी वहाँ पे वो बताए उस तरह से फॉलो कीजिए। तो इरेगुलर वाले को पहला 41 डे पर पे करना है। दूसरी गलती, जैसे ही इसमें टेस्ट में नेगेटिव आएगा दूसरे दिन वापस करेंगे, तीसरे दिन वापस करेंगे। अब नेगेटिव आता है तो बार-बार करते रहने से वो पॉजिटिव नहीं हो जाएगा। हाँ, आज हल्की लाइन आई तो आप दूसरे दिन सुबह में वापस कीजिए, उसमें थोड़ी डार्क हुई तो बीटा एचसीजी कराए। काफ़ी सारे पेशेंट अल्ट्रासाउंड डायरेक्ट कराते हैं, इनिशियल बच्चा नहीं दिखेगा सोनोग्राफी में, पैसा वेस्ट होगा और आप खुद कंफ्यूज होंगे कि अंदर तो pregnancy नहीं है, तो बच्चा वहाँ पे 10 दिन के बाद दिखेगा। तो इनिशियल आपकी किट में हल्की लाइन आती है, आपको कंफ्यूजन है तो आप बीटा एचसीजी कराएं। और यदि बीटा एचसीजी नेगेटिव है तो अल्ट्रासाउंड भी कराने की ज़रूरत नहीं है। बीटा एचसीजी नेगेटिव यानी कि pregnancy है ही नहीं, तो अल्ट्रासाउंड करने से मतलब नहीं है। यदि आपको कुछ अंदर दिक्कत है, पीरियड चलो रेगुलर इसी बार आपका डिले हुआ, बीटा एचसीजी भी नेगेटिव आ रहा है, तो क्यों डिले हुआ वो कारण जानना चाहे तो एक बार पीरियड का वेट कर लो, पीरियड आपका आ जाए बाद में दूसरे तीसरे दिन अल्ट्रासाउंड कराना, तो आपका सही आपको कारण पता चलेगा। तो वहाँ पे यदि 2-3 दिन ऊपर जाते टेस्ट करते हल्की लाइन आती है तो बीटा एचसीजी कराना है, वो पॉजिटिव आया तो तुरंत डॉक्टर को मिलना है। यदि डायरेक्ट ही अच्छी लाइन आ गई तो तुरंत डॉक्टर से मिलके pregnancy सपोर्ट की मेडिसिन चालू करनी है। इस तरह से यदि आप फॉलो करेंगे तो काफ़ी आप 20-30% वहाँ पे बच जाएंगे अर्ली अबॉर्शन से। यदि इसमें भी कुछ कंफ्यूजन है, कुछ क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ ही सकते हैं। या आपकी pregnancy रुकने में दिक्कत आती है, आपको ए एम एच आई है, लो है, सिस्ट है, ट्यूब बंद है, हस्बैंड की रिपोर्ट सही नहीं है, अभी आपको नेचुरल तरीके से बोला नहीं गया है, I U I, I V F surgery कुछ सजेस्ट कर दिया है, तो कराने की ज़रूरत नहीं है। हमारे चैनल पे जाके फीडबैक्स देखिए, कितनी ईजीली कितनी अच्छे से होम्योपैथिक मेडिसिन काम करती है, कितने अच्छे अच्छे रिजल्ट है। तो आप हमारी Telephonic appointment बुक कराना चाहे तो करवा सकते हैं। यहाँ पे Whatsapp नंबर दिया गया है, वहाँ पे इतना मैसेज करना है, मुझे आपके अपॉइंटमेंट चाहिए, आगे मेरी टीम गाइड करेगी। हॉस्पिटल विजिट करना चाहते हैं तो हम आनंद में गुजरात में हॉस्पिटल विजिट भी कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, फिर जल्दी से मिलेंगे, तब तक के लिए स्टे हेल्दी, स्टे हैप्पी, बाय।